दोस्तों तो यह है Bajaj City 110X और यह complete review आज मैं आपको इस वीडियो में इस बाइक के बाड़े में देने वाला हूँ इसका on-road price बताऊंगा engine sound सुनाऊंगा इसमें Bajaj Company द्वारा आपको क्या-क्या चीज मिलता है यह complete आपको इस वीडियो में जानने वाले हो Bajaj City 110X के बाड़ नहीं हो तो आप description में दिये हूए number पर Bajaj Showroom में call कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो चली शुरूबात करते हैं आज की वीडियो की तो चली शुरूबात करते हैं आज की वीडियो की अल्राइट दोस्तों तो यह रही Bajaj की नई CT 110X और सबते पहले अपन लोग इसका फ्रेंट से आपको दिखा जते हैं प्रफाइल लोग इसका तो फ्रेंट में जो आप देख रहे हो इसमें आपको राउंड शेप में हालेजिन हेडलाइट सेटप मिलता है हेडलाइट के आपको हेडलाइट ग्रिल दी भी मिलेगी कंपनी फिटेड और यह हेडलाइट वाइजर आप देख सकते हो हेडलाइट वाइजर के ठीक सेंटर में आपको ऊपर के तरफ यहां पर ड्रें लाइट मिलती हैं लगी और स्टीकर की बात की जाए तो आप स्टीकर देख सकते है silver और blue combination के साथ इसके black paint पे काफी देखने में attractive लग रहा है indicator आपको वही bulb and deflector वाले indicator मिल जाते हैं इस motorcycle में front में आपको टेलिसॉफिक frog suspension मिलता है इस पे आपको rubber का cover चढ़ाया गया जो कि इस bike को एक modified look प्रदान कर रहा है front fender की बात की जाए तो यह देख लो front fender आप देख सकते हैं complete matte black finish के साथ आपको इसमें मिल जाता है इसमें आपको MRF के टार मिल जाते है tube आले इसमें tubeless नहीं आता है यह देख लिजे 17 इंच के alloy मिल जाता है black paint के साथ और यहाँ पे आपको CBS technology के साथ इसका breaking system काम करता है 130 mm का front में आपको इसमें drum brake मिल जाता है CBS technology के साथ CBS का मतलब होता है कि जैसे आप पीछे का brake apply करोगे तो आगे भी brake automatically लग जाएगा जो कि सुरक्षा के लिहाज से बहुती सही चीज है fuel tank इसका 11 liter का fuel tank मिलता है जो कि 110 CC के category में 11 liter का fuel tank बहुत ही अच्छी बात है आप इसमें अपना fuel एगारी लिटर तक स्टोड़ेज कर सकते हैं long ride के लिए और fuel tank पर आप देख सकते हैं sticker form आपको यहाँ पर blue और white color pattern में दीवे मिलेंगे यहाँ पर tank rubber भी आपको यहाँ पर लगा के बजाज कंपनी दे रही है इसके fuel tank पर तो अब मैं आपको इस motorcycle के engine के बारे में जनकाई देता हूं इसमें आपको 115 CC का air cool BS6 DTSI twin spark plug के साथ इसका engine आता है इसमें आपको electronic carburetor इसमें लगावा मिल जाएगा fuel on off करने का भी option इसमें दियावा है और यह complete आपको kick और self start दोनों के साथ यह motorcycle आती है यह fuel on off करने का option भी इसमें मिल जाएगा number of gear इसमें आपको 4 मिल जाते हैं यह देखिए यह इसमें आपको full chain guard का support मिलता है back में आपको spring type suspension मिलते हैं और saari guard की बात की जाएए तो इसमें आपको saari guard दोनों साइड आपको लगा के company दे रही है यह देखिए एक साइड काप saari guard देख लिए दूसरे साइड का में आपको saari guard देखाते हूं यह देख लो silencer की बात की जाए तो इसमें आपको दो कलाटोन में silencer दिये वे मिलेंगे matte black finish और silencer heat protector आपको के साथ दिया हूँ मिल जाएगा और सामने के तरह आपको यहां पर catalytic converter दिया हूँ है यहां पर engine protector guard यहां पर लगाव मिल जाएगा engine protector guard यहां पर steel form मिल जाएगा lake guard आप देख सकते हो lake guard पर आपको यहां पर rubber की grip यहां लगा के दिया जाएगा यह इसका बैटरी पैनल, बैटरी पैनल पर आप देख सकते हैं, स्टीकर आपको ब्लू और वाइट पैटन में आपको यहां पर स्टीकर लगा के कमपनी दे रही है, बजा सीटी वन टन एक्स में आपको चार्ड मिल जाते हैं, जिसका दूसरा कर अप्शन में आपको दिखा यह देख लिए, यह रेड और ब्लाक कंबिनेशन के साथ आपको बजा सीटी वन टन एक्स आपको शोरूम में यहां पर उपलब्ध है, बात वाकि जैसे कि मैंने बताए इसमें और बी कलर ऑप्शन मिलते हैं, वो आपको यहां पर उपलब्ध हो जाएगा, दोस्तों सीट क इसका जो लंबाई आप देख सकते हैं, दूर से में आपको देखायता हो, यह देख लो, सीट की जो लंबाई है, काफी जादा रखा गया है, ताकि इसमें अराम से आप दो आज में ट्रेवल कर सकें, दोस्तों बैक प्रोफाइल लुक की बात की जाए, तो यहां पर आपक कैडियर मिलता है, इसमें आप 5-6 कजी का वजन लोड करके आप ट्रेवल कर सकते हैं, और बैक टेल लाइट आपको मैं देखा तो यह देख में आपको ट्रेंगल शेफ में आपको टेल लाइट मिलता है, बल्व और रिफ्लेक्टर वाला इंडिकेटर आप देख सकते हैं, यह देखिए और बैक में यह मटगाड आप देख सकते हैं कि दोस्तों बैक में आपको 110 mm का ड्रम ब्रेक मिलता है यहांडिल के बीचो बीच आपको रबर कवर के साथ आपको हैंडिल ट्रिम दिया वह मिल जाता है जो कि आपकी बाइक में stability प्रदान आपको राइडिंग के वक्त करेगी तो आपको इसमें complete आपको अनलोग मीटर देखने को मिलेगा बात बाकी जो मीटर पे जो नीजी जनकारिया होती जैसे न्यूटल की लाइट इंडिकेटर की लाइट इंजन मैल फंशन की लाइट और पास लाइट की लाइट य और दोस्तों बजाज City 110X के साथ बजाज कमपनी 90 kmpl का मालेज क्लेम करती है पर इसका जो रियल मालेज है वो आपको 70 kmpl का मिल जाने वाला है बात बाकी जो मालेज है आपके राइडिंग कंडिशन और बाइक के मेंटिनेंस पर भी डिपेंड करता है इंडियन रोड कंडिशन के हिसाब से बजाज City 110X का ground clearance 170 mm का ground clearance इसका है और तो इस motor cycle का cut weight 127 kg रखे तो फ्रेंट में आपको 2.75 यानि 2.75 का आपको ट्यूब बला टायर आपको फ्रेंट में दिया वा मिल जाए गया MRF कंपनी का तो बैक में आपको 3.017 का आपको ट्यूब ब और प्राइस मालूम करने के लिए आप मुस्से comment section में अपने state का नाम उस particular bike या स्कूटी का नाम ने करके और प्राइस मालूम कर सकते हैं या नहीं तो बजाज या नहीं तो मैंने description में बजाज शोरूम का number address के साथ दे दिया है आप यहां पे call करके बजाज बाइक से संबं तो दोस्तो बस आज के इस वीडियो में बस इतना ही I hope आपको बजाज CT 110X पसंद आई हो इसका review पसंद आई हो तो इसी नाम पर वीडियो को लाइक चनल को सब्सक्राइब कर लें मिलता हूँ आप लोग से एक next वीडियो में तब तक लिए दो इस भाई को इस आज़त